तो हेलो माय राइडर फैमिली, दोस्तों अगर आप भी यामा के फैन हैं और यामा की आर एक्स हंड्रेड के लॉन्च होने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया खुशखबरी निकल के आई है, क्योंकि यामा ने इस बाइक के लॉन्च को इंडिया में 100% कंफर्म कर दिया है और ये बाइक बहुत ही जल्द इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च होने वाली है। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि ये bike Indian two wheeler market में कब तक लॉन्च हो जाएगी और इस बाइक का जो लुक आपको कैसा देखने के लिए मिलेगा और इस बाइक का जो इंडिया में प्राइस है वो आपको कितना देखने के लिए मिलेगा। तो सारा कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो without any wasting time let get start the video. दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस बाइक के लुक के बारे में। तो दोस्तों इस बाइक में आपको रेट्रो लुक देखने के लिए मिलने वाले हैं। अगर हम इस बाइक के फ्रंट सेक्शन के बारे में बात करें तो इस बाइक के फ्रंट में आपको राउंड एलईडी हेडलाइट सेटअप देखने के लिए मिलेगा। अगर हम इस बाइक के इंडिकेटर के बारे में बात करें तो इस बाइक के जो इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन में देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर हम इस बाइक के रियर टेल लाइट के बारे में बात करें तो वो आपको एलईडी में देखने के लिए मिल जाएगी। यानी कि इस बाइक में ओवरऑल जो लुक है वो काफी ज्यादा बेहतरीन आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों अगर हम इस बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो यामा इस बार इस बाइक में 100 सीसी के बजाय 125 सीसी का इंजन प्रोवाइड करवाने वाला है। यामा ने इस बाइक के इंजन से रिलेटेड अभी तक कोई भी ऑफिशियल जानकारी शेयर नहीं की है, लेकिन मुझे पर्सनली लगता है कि यामा इस बार इस बाइक में आपको 125 सीसी का इंजन प्रोवाइड करवाने वाला है, क्योंकि यामा के पास इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 125 सीसी के सेगमेंट में अभी तक कोई भी बाइक अवेलेबल नहीं है। तो मेरे पर्सनल ओपिनियन से मुझे ये लगता है कि यामा इस बार इस बाइक में 125 सीसी का इंजन प्रोवाइड करवाने वाला है। अगर यामा इस बाइक को 125 सीसी के सेगमेंट में इंडिया में लॉन्च करता है तो ये बाइक लॉन्च होने के साथ ही इंडिया में तहलका मचा देगी। तो दोस्तों फाइनली अगर हम इस बाइक के प्राइस और इस बाइक की launch date के बारे में बात करें तो इस बाइक का जो प्राइस है वो आपको इंडियन टू व्हीलर मार्केट में एक लाख बीस हजार तक के एक्सेप्टेड प्राइस में देखने के लिए मिलेगा। अगर हम इस बाइक की launch date के बारे में बात करें तो launch date अभी तक कंफर्म नहीं हुई है, लेकिन बाइक ऑफिशियली कंफर्म हो गई है। पर लीक्स के हिसाब से बताया जाए तो ये bike Indian two wheeler market में जनवरी के महीने में आ सकती है, क्योंकि जनवरी के महीने में इंडिया में ऑटो एक्सपो होने वाला है और यामा इस बाइक को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च करने से पहले ऑटो एक्सपो में रिवील करने वाला है। और दोस्तों ऑटो एक्सपो में रिवील होने के एक महीने बाद ये bike Indian two wheeler market में लॉन्च हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आप इस बाइक का इंतजार कर रहे हैं तो आप फरवरी तक का वेट कर लो, क्योंकि यामा इस बाइक को ऑटो एक्सपो में रिवील करने के बाद पंद्रह या बीस दिन बाद इंडियन टू व्हीलर मार्केट में लॉन्च कर देगा। तो दोस्तों ये बाइक आपको कैसी लगी मुझे comment कर कर सजेशन जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो के लिए लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पे वीडियो के थ्रू फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल सके। और अगर आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमें सुपर थैंक्स भी सेंड कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय।